Shree shivay namastubhayam दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। पूजनीय पंडित जी की शिव महापुराण कथा से सुनकर ही, समझकर ही मैं आपके लिए उपायों के वीडियोस बनाती हूँ, ताकि आपको सरल भाषा में समझाकर उन उपायों को करने के लिए आपकी सहायता कर सकूं। 27 मई को प्रदोष है। 27 मई को प्रदोष है। अगर आपकी भी कोई मनोकामना है तो पूजनीय पंडित जी ने एक विशेष उपाय बताया है जिसे आप किसी भी प्रदोष व्रत पर कर सकते हैं। बहुत ही छोटा सा और सरल सा उपाय है, लेकिन उससे पहले यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत ही सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए। चलिए, आपको क्या करना है, आपको एक छोटा सा गुड़ का टुकड़ा लेना है। गुड़ का टुकड़ा लेने, साथ ही में आपको थोड़ा सा हरे मूंग लेने हैं। हरे मूंग, जो साबुत मूंग आता है हरा, एक मूंग की दाल आती है और एक हरा मूंग आता है, आपने देखा होगा, जैसे तुअर की दाल आती है वैसे ही साबुत हरा मूंग आता है। आप किराने की दुकान पर जाएंगे तो उनसे कहेंगे कि हरा मूंग दे दो खड़ा वाला, तो वो दे देंगे आपको। कुछ दाने साबुत मूंग के लेने हैं आपको और साथ में आपको समी पत्र लेने हैं। सात आपको समी पत्र लेने हैं। अगर आपको सात नहीं मिल पाते हैं तो आप तीन भी ले सकते हैं, नहीं तो आप एक भी ले सकते हैं। साथ में आपको क्या लेना है, आपको बेलपत्र लेना है। आप तीन बेलपत्र ले सकते हैं, पांच ले सकते हैं या सात बेलपत्र ले सकते हैं। बेलपत्र कहीं से भी कटी फटी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि बेलपत्र शिव जी को अति प्रिय है। आप, आपको क्या करना है, एक कलश ले लीजिए, एक लोटा ले लीजिए, उसमें आप थोड़ा सा जल डाल लीजिए। अब जल में आपको यह सारी सामग्री डालनी है। पहले आप गुड़ का टुकड़ा डालें छोटा सा, फिर कुछ हरे मूंग के दाने डालें, फिर शमी पत्र डालें और फिर बेलपत्र डालें। अब आपको क्या करना है, प्रदोष काल में, प्रदोष के दिन, प्रदोष काल में, प्रदोष काल का समय क्या होता है, सूर्यास्त का जो समय होता है, सूर्यास्त हो गया उससे एक से डेढ़ घंटे के बीच का जो समय होता है वह होता है प्रदोष काल का समय। इस प्रदोष काल के समय में आपको शिव मंदिर जाना है। आप शिव मंदिर चले जाएं। अगर आप शिव मंदिर नहीं जा पा रहे हैं, आपके घर में शिवलिंग विराजित है, आपके घर में शिवलिंग है तो आप घर पर भी उस उपाय को कर सकते हैं। और यदि आप मंदिर जा सकते हैं तो मंदिर से अच्छी कोई जगह नहीं है, आप मंदिर चले जाएं। आप प्रदोष काल में आपको धीरे धीरे शिवलिंग पर यह जल अर्पित करना है और Shree shivay namastubhayam मंत्र का स्मरण करना है। पूरे सच्चे मन से आप शिव जी की आराधना करें। मन में एक भी बार के लिए अविश्वास नहीं आना चाहिए। पूर्ण विश्वास के साथ कि हाँ, आज मेरी शिव जी अवश्य ही सुनेंगे, इस विश्वास के साथ आपको इस उपाय को करना है। आप इस उपाय को करें।
और धीरे धीरे जल अर्पित करें। उसके बाद आप देखेंगे कि लोटे में आपके जल के कलश में कुछ समीपत्र, बेलपत्र, मूंग के दाने रह गए हैं, तो आप एक एक करके उनको निकालें और शिवलिंग पर अर्पित कर दें और Shree shivay namastubhayam मंत्र का स्मरण करें और शिवजी से अपनी मनोकामना, अपने मन की बात कहें, जिससे आपकी मनोकामना अवश्य ही इस दिन पूर्ण होगी। शिव आपकी इस दिन अवश्य ही सुनेंगे। बस आपके मन में पूरी सच्ची श्रद्धा और भावना होनी चाहिए और पूर्ण विश्वास के साथ आप अगर शिव जी को यह चीज़ें अर्पित करते हैं तो आपकी मनोकामना शिव अवश्य ही सुनेंगे, क्योंकि प्रदोष का दिन भगवान शिव को अति प्रिय होता है। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, आपको यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। कमेंट बॉक्स में Shree shivay namastubhayam, ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव लिखकर मुझे अवश्य बताइएगा। चैनल पर आप नए हैं या मेरी आवाज़ को पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा, जिससे मेरा जब भी कोई नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, हर हर महादेव, ओम।